सुकरात कहते हैं कि अपनी सोच पर हमेशा नियंत्रण रखें, तभी आप जीवन में खुश और सफल बनोगे। इस विचार के द्वारा हम सीखेंगे कि कैसे हम अपनी सोच पर काबू पा सकते हैं। जितनी ज्यादा समस्याएँ आप सुलझा सकें, सुलझा दें। अगर आपकी समस्या ये है कि जो है ही नहीं, आप उसके विषय में भी सोचते रहते हैं, या आप बिना किसी कारण के बहुत ज्यादा सोचते हैं, या ऐसी चीजों के विषय में सोचते रहते हैं जिन पर आपका कोई वश नहीं है, तो शायद आपके पास ऐसे बहुत कम उपाय हैं जिन्हें अपनाकर आप अपनी सोचने विचारने की क्षमता को नष्ट होने से बचा सकें। लेकिन आप उन समस्याओं के विषय में भी सोच सकते हैं जिनका समाधान आपके पास है, और सोचना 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 बंद करके और एक्टिव प्लान बनाकर जिन जिन समस्याओं के लिए आपके पास उपाय हैं, आप उन्हें क्रियात्मक रूप दे सकते हैं। आप जो जो काम कर सकते हैं, यहां उस विषय में कुछ विचार हैं। आप जिस पर आसक्त हैं उसे भी आप पसंद हैं या नहीं, इस बारे में सोचने की बजाय कुछ करें, उसे डेट के लिए पूछें। आखिर बुरा से बुरा क्या हो जाएगा? अगर आप इस बात को लेकर चिंतित हैं कि आप ऑफिस में या स्कूल में दूसरों से पीछे हो रहे हैं, तो ऐसे सभी कामों की एक सूची बनाएँ जिन्हें करके आप सफल हो सकते हैं। इसके बाद उन कामों को करना शुरू कर दें। अगर सोचना आपको पसंद है और अगर बहुत ज्यादा भी पसंद है तो क्या हुआ? आप बस उन्हीं कामों को करने की कोशिश करें जो आप आसानी से कर सकते हो। कोई नया शौक पालें। अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलकर बिल्कुल नई तरह की चीजों के विषय में जानने की भी कोशिश करें। चाहे आपका कोई भी नया शौक हो, लेकिन नए शौक के कारण आप जो काम कर रहे हैं उससे भी आपका ध्यान भटकेगा नहीं और अच्छे परिणाम प्राप्त करने की चाह भी आपके मन में बनी रहेगी। ऐसा मत सोचे कि आपको अच्छी तरह पता है कि आपको क्या पसंद है और आप अन्य चीजों में बिल्कुल ध्यान नहीं लगाना चाहते हैं। अगर आपका कोई नया शौक हो तो आप वर्तमान समय में जीना सीख जाते हैं और अपनी कला, संगीत या जो भी आपका शौक हो उस पर ध्यान देने लगते हैं। इनमें से कुछ आजमा के देखें। कोई लघुकथा या कविता लिखें, इतिहास पढ़ने के लिए कोई नाइट क्लास करें, पॉटरी या सिरेमिक क्लास ज्वाइन करें, कराटे सीखें, सर्फिंग करें, ड्राइविंग करने की बजाय बाइक चलाएं, मिलनसार बनें। अपने आप को ऐसे लोगों के बीच रखें जो आपको बातों में उलझा के रख सकते हों, ताकि आपको सोचने का मौका ही ना मिले। सप्ताह में कुछ बार तो घर से बाहर जरूर निकलें और अपने क्षेत्र के कुछ लोगों से लंबे समय तक निभने वाला अर्थपूर्ण संबंध बनाएं, ताकि आप उनके साथ घूम फिर सकें, गप्पे लड़ा सकें और अन्य प्रकार की गतिविधियों में भाग ले सकें।
अगर आप खुद के ही साथ समय बिताते रहेंगे तो स्वाभाविक है कि आप बहुत ज्यादा समय सोचने में लगाएंगे। अपने आप के साथ समय बिताना निश्चित रूप से अच्छी बात है, लेकिन आपके रूटीन में दोस्तों के साथ गप्पे लड़ाने, घूमने फिरने, रिलैक्स होने और मस्ती करने के लिए पर्याप्त समय होना भी बहुत जरूरी है। बाक डांस। डांस करने के कई तरीके हैं। आप अपने कमरे में अकेले डांस कर सकते हैं या डांस क्लास ज्वाइन कर सकते हैं, जैसे जैज, सालसा, स्विंग डांस इत्यादि। ईशा, चाहे आप जो भी डांस सीखें और करें, आप अपने शरीर को मूव करेंगे, गीतों के बोलों को सुनें और समझेंगे और वर्तमान पल में जिएंगे। आप अगर खराब डांसर हैं तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि आप अच्छा डांस कर पाने के लिए डांस मूव्स पर ध्यान देंगे ही। प्रकृति के करीब जाएं, बाहर निकलें और पेड़ पौधों पर नजर डालें, गुलाबों की खुशबू लें और ओस की बूंदों के स्पर्श से अपने चेहरे पर ताजगी के एहसास का अनुभव करें। ऐसा करने से आपको वर्तमान पल में जीने का मतलब समझ में आएगा, आप प्रकृति को गले लगा सकेंगे और एक ऐसी दुनिया को देखेंगे जो उस दुनिया से कहीं बेहतर है जो आपने अपने दिमाग में बसा रखी है। अपने बेडरूम तक सीमित रहने की बजाय अपने स्नीकर्स पहने, सनब्लॉक का प्रयोग करें और बाहर निकलकर प्रकृति की सुंदरता का आनंद लें। अगर आप हाइकिंग, रनिंग, बाइकिंग या सर्फिंग नहीं करना चाहते हैं तो कम से कम सप्ताह में एक या दो बार टहलकर किसी पार्क के चक्कर लगाएं या सप्ताह के अंत में दोस्तों के साथ घूमने की प्लानिंग करें। तो अपने ट्रिप को इस तरह प्लान करें कि आपको प्रकृति का अन्वेषण करने का मौका मिले, या फिर सिर्फ किसी ऐसी जगह चले जाएं जहां आप एक बड़ी नीली झील को या समुद्र को देर तक निहार सकें। अगर यह सब बहुत ज्यादा काम लगे तो कम से कम घर से बाहर ही निकल लें। बाहर निकलने पर जब आपको सूरज की रोशनी मिलेगी तो आप ज्यादा स्वस्थ और खुश महसूस करेंगे और इसके साथ साथ स्वाभाविक रूप से आपके सोचने विचारने में भी कमी आएगी। चार, अच्छे संगीत की प्रशंसा जरूर करें। अगर आप किसी शानदार गीत को सुनते हैं तो आपके दिमाग के बाहर जो खूबसूरत दुनिया है आप उससे जुड़ जाते हैं। अच्छा संगीत सुनने के लिए आप किसी कंसर्ट में जा सकते हैं, अपनी कार में कोई पुरानी सीढ़ी चला सकते हैं या कोई और तरीका अपना सकते हैं। अपनी आंखें बंद करें, संगीत के स्वरों में डूब जाएं और वर्तमान पल को जी लें। जरूरी नहीं है कि आप शास्त्रीय संगीत, किसी प्रसिद्ध संगीतकार का संगीत या कोई अर्थपूर्ण संगीत ही सुनें। आप कोई भी ऐसा संगीत सुन सकते हैं जिसे सुनकर आप अच्छा महसूस करते हो, चाहे वो बॉलीवुड म्यूजिक हो या लोकगीत। कृतज्ञता की सूची भी बनाएं। हर दिन कम से कम पांच ऐसी चीजों की भी सूची बनाएं जिनके लिए आप ईश्वर या किसी व्यक्ति के कृतज्ञ हैं। ऐसा करने से आप विचारों की बजाय लोगों और चीजों पर ज्यादा ध्यान देंगे।
अगर आप ऐसा हर दिन करने में सक्षम नहीं हैं तो कम से कम सप्ताह में एक बार जरूर करें। ज्यादा पढ़ें। दूसरे लोगों के विचारों पर ध्यान देने से वास्तविक ज्ञान तो मिलेगा ही, इसके साथ साथ अपने विषय में बहुत ज्यादा सोचने की आदत से छुटकारा भी मिलेगा। जिन महान लोगों की जीवनियां पढ़ने से प्रेरणा मिलती है, उन कर्मठ लोगों की जीवनियां जरूर पढ़ें, क्योंकि इससे आपको यह समझ आ जाएगा कि हर महान विचार के पीछे उतना ही महान काम भी है। इसके अलावा किताबों को पढ़ने से आप ज्यादा से ज्यादा एक दूसरी खूबसूरत दुनिया में पहुंच जाएंगे, लेकिन आपको कुछ और करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ज्यादा हंसें। ऐसे लोगों के बीच रहें जो आपको हंसाते रहते हों। किसी कॉमेडी क्लब में जाएं और कोई कॉमेडी या टीवी शो देखें जिसमें हंसाने वाले किरदार और अदाकार भरे पड़े हों और जो आपको काफी पसंद भी हों। यूट्यूब पर हंसाने वाले वीडियो देखें। ऐसा कोई भी काम जिसे करके आप हल्का महसूस करते हो और आपके दिमाग में चलते रहने वाले विचारों से आपका ध्यान हट जाता हो, जरूर करें। आपके मानसिक स्वास्थ्य के लिए हंसी की बहुत बड़ी भूमिका है, इस बात को ध्यान में रखें। अतीत की बातों को सोचना बंद करें, खास तौर से अगर आपका अतीत दुखदाई या नकारात्मक हो। आपके लिए इस बात को समझना जरूरी है कि जिन परिस्थितियों के विषय में सोचने से आप वर्तमान पल से दूर हो जाते हैं, उनके बारे में सोचना आपके लिए बिल्कुल अच्छा नहीं है, क्योंकि इससे आपके मन में दुविधा उत्पन्न होती है। सोचना एक प्रक्रिया है और इस प्रक्रिया के फलस्वरूप आप अच्छे या बुरे मंसूबे बना सकते हैं। अगर आप अच्छा इंसान बन के रहना चाहते हैं तो इस प्रक्रिया का उपयोग सिर्फ अच्छे इरादों के लिए करें। इस बात को ध्यान में रखें कि आप अकेले ही नहीं हैं जो सोचते रहते हैं। आपके जैसे और भी लोग हैं जो सोचते हैं, आखिर हमारे सोने के कारण क्या है? यही ना कि हम सोचने की प्रक्रिया से कुछ घंटों के लिए मुक्ति पा सकें। जानवरों के साथ खेलें। अपने विचारों की दुनिया से बाहर निकलने का एक अच्छा तरीका यह भी है कि आप जानवरों के साथ खेलें। वो आपको हंसाते हैं और ये महसूस कराते हैं कि यही दुनिया की सबसे महत्वपूर्ण चीज है। जब आप सोच रहे हों, अपनी निंदा कभी भी ना करें। ऐसा करने से आपकी बेचैनी और उल्टा सीधा सोचने की आदत और भी खराब होती है। अगर परिस्थितियों में बदलाव आपके हिसाब से ना हो या सवालों के जवाब वो नहीं है जो आपने सोचा था, तो इसे स्वीकार करने की आदत डालें। अगर आप निराशा से मुक्ति चाहते हैं तो जो भी होता है होने दें और उस पर ज्यादा दिमाग ना लगाएं। मूल मंत्र यह है कि आप समझें कि जो भी बुरा होना था हो चुका है और आप उससे उबर जाएंगे और फिर से अच्छी जिंदगी जी सकेंगे। जब आप गहराई में सोचेंगे तो खुद ही समझ जाएंगे कि आप छोटी छोटी बातों के लिए बहुत ही ज्यादा परेशान हो रहे थे।
इसे पढ़ना बंद करें और किसी दोस्त को निमंत्रण दें, मस्ती करें और अपने आप को रिलैक्स करने की कोशिश करें। जब भी आपको ऐसा लगे कि आप जरूरत से ज्यादा विचारों से घिर गए हैं, आप रिलैक्स करने के लिए कुछ पलों का ब्रेक लें और अपना सर फटने से पहले अपने विचारों का विश्लेषण जरूर कर लें। अगर आप चिंतनशील व्यक्ति हैं तो इस बात पर गर्व महसूस करें। आप अपने आप को कोई पर्सनैलिटी मेकओवर देने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, बल्कि आप सिर्फ अपनी सोचने की आदत को नियंत्रित करने की कोशिश कर रहे हैं। मोमबत्तियां जलाकर एक हॉट बबल बात लें और रिलैक्स हो जाए। आपका दिमाग सूचना का संचार असरदार तरीके से कर सके, इसके लिए आप उदासीन बने। जब हार्मोनल बदलाव और एड्रेनालाइन फ्लो धीमी गति से हो, तब दिमाग और एक्शन प्रोसेसर सबसे ज्यादा असरदार तरीके से काम करते हैं। नकारात्मक बातों की बजाय आपके जीवन से जुड़ी जो अच्छी बातें हैं वो रिफ्लेक्ट हो सकें, इसके लिए पर्याप्त समय जरूर लें। गहरी सांस लें, पाँच दस गहरी सांसें लें और उन पर ध्यान दें। ऐसा करने से आप अपने दिमाग को नियंत्रित कर सकेंगे और आप वर्तमान समय पर और वर्तमान पलों में आप जो कर रहे हैं उस पर ध्यान केंद्रित कर सकेंगे। थामताबास।